UPSC इजी टास्क तो नहीं है, high risk high profit game है, तो UPSC के लिए आपकी दीवानगी तो जरूरी है। कब हमें 100% prelims को देना चाहिए? आपको कहाँ पहली रैंक चाहिए, कोचिंग में कि UPSC में? गलती करना पाप नहीं है, गलती रिपीट करना महापाप है। O T Q, one time question, एक बार आया दोबारा नहीं आएगा। ऐसा लगता है कि UPSC ने हमारे साथ मजाक कर लिया है। जिंदगी की कहानी दुख और हर्ष की होती है लाडले, जिंदगी की कहानी दुख और हर्ष की होती है लाडले, कीमत जीत की नहीं संघर्ष की होती है लाडले। josh talks के दर्शकों को मेरा नमस्कार। दर्शकों, मेरा नाम है amit गर्ग। पिछले 12 साल से मैं UPSC एस्पिरेंट को गाइड कर रहा हूँ। पिछले 3 साल से मैं अपना इंस्टीट्यूट रन कर रहा हूँ आईएएस सेतु के नाम से, जहाँ हम स्टूडेंट को UPSC के लिए हेल्प कर रहे हैं। आज मैं बात करूँगा prelims के लिए। मैं आपको 8 पॉइंट बताने वाला हूँ जो आपको prelims क्वालिफाई करने में हेल्प करेंगे। अगर आपने इन 8 बातों का ध्यान दिया, आपको prelims में प्रॉब्लम नहीं आने वाली। सबसे पहली बात करते हैं सिलेबस की। आपने देखा होगा सिलेबस कितना बड़ा सिलेबस है UPSC का। तो आपने क्या करना है, आपने सिलेबस को कैटेगराइज करना है। आप पूरे सिलेबस को सेम एनर्जी से नहीं पढ़ सकते। अगर आप सिलेबस में देखेंगे, आपका जो 100% सिलेबस है उसमें से 20% सिलेबस जो है वो है आपका कोर सिलेबस। इस 20% सिलेबस से आपके 80% क्वेश्चन पूछे जाते हैं हर साल। बाकी 80% सिलेबस से सिर्फ 20% क्वेश्चन आते हैं। तो अब पॉइंट आता है कि ये 20% सिलेबस हम पता कैसे करेंगे? सीनियर बता नहीं रहे, टीचर्स के पास इतना टाइम नहीं है कि आपको एक एक टॉपिक बता पाए कि ये ये टॉपिक है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और यही 20% सिलेबस आपका इतना इंपॉर्टेंट है जिसको आपने मल्टीपल रिवीजन करनी है। आपको कुछ नहीं करना है। UPSC ने आपको दो चीजें दी है, syllabus and previous year question. आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एनालिसिस करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कुछ ऐसे टॉपिक हैं जहां से हर साल मल्टीपल क्वेश्चंस आते हैं। तो आपने करना क्या है, इस 20% सिलेबस को मल्टीपल रीडिंग देनी है और जो बाकी सिलेबस है उसकी सिंगल रीडिंग भी आपके लिए सफिशिएंट है। तो आपने ध्यान रखना है वो 20% सिलेबस आपका छूट ना जाए, उस पर आपने अपनी पूरी एनर्जी डालनी है। अभी मैं आता हूं दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट पे। एक परफॉर्मेंस का ग्राफ होता है। UPSC की जर्नी में हमारा ग्राफ ना एक प्लेट्यू शेप में जाता है। आपका मोटिवेशन, आपकी स्टडीज पहले इंक्रीज होगी, फिर एक पीक पे आएगी, फिर वो डिक्लाइन आएगी, फिर दोबारा से नेक्स्ट ईयर के लिए वो इंक्रीज होगा, फिर डिक्रीज होगा। तो आपने ध्यान रखना है जो आपका वो प्लेट्यू है उसका पीक आपके एग्जाम डेज के पास आए। मैं आपको एग्जांपल दूंगा। 3 तरह के स्टूडेंट होते हैं। कुछ स्टूडेंट अपनी स्ट्रेटेजी इस तरीके से बनाते हैं, जैसे कि आपका एग्जाम मई में है, वो काफी कमिटेड चल रहे हैं इन महीनों में, तो उनका पीक मार्च में उन्होंने प्लान किया हुआ है या उन्होंने इतनी एनर्जी डाल दी है पहले से ही, तो मार्च में उनका पीक आ रहा है। फिर उसके बाद उनको मई में वो डिक्लाइन देखना पड़ेगा, जो कि एक अच्छी स्ट्रेटजी नहीं है।
और दूसरे स्टूडेंट ऐसे हैं जो मार्च में स्टार्ट होने वाले हैं, उनका पीक अक्टूबर में आएगा। भाई एग्जाम तो मई में है, अक्टूबर में पीक लाके करोगे क्या? तो आपने पहले से ही आने वाले मंथ की स्ट्रेटजी ऐसे बनानी है कि आपकी prelims वाली प्रिपरेशन का पीक आपके मई लास्ट वीक में आपके prelims के आसपास रहे, आपकी बेस्ट प्रिपरेशन पे आप अपना बेस्ट अटेम्प्ट दें। ये आपने ध्यान रखना है। पहले से ही आपने अपनी स्ट्रेटजी बना के रखनी है प्री तक की, मंथली, वीकली, डेली बेसिस, ताकि आपका पीक उस दिन को पड़े। अभी मैं थर्ड पॉइंट की बात करूंगा। अगर आप prelims का सिलेबस देखेंगे तो उस सिलेबस में उन्होंने कुछ नहीं, वन वन लाइनर दिया। मतलब ऐसा लगता है कि UPSC ने हमारे साथ मजाक कर लिया है। Geography, Indian and world geography, मतलब अथाह सागर है, क्या पढ़ें क्या छोड़ें। तो आपको क्या हेल्प करेगा? प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। अगर 20 साल के कर पाए तो वंडरफुल है, नहीं तो लास्ट 10 ईयर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपने अपने सामने रखने हैं, टॉपिक एंड सब टॉपिक वाइज। आपको बताता हूं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कैसे आपको हेल्प करेंगे। जैसे कि पॉलिटी है, पॉलिटी में आपने देखना है कि कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट से कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, फिर आपने देखना है सिटीजनशिप से ईयर वाइज आपने एक टेबल बनानी है। मार्केट में भले ही रेडीमेड टेबल बन जाएगी, बट अगर वो टेबल आप खुद बनाएंगे तो बेहतर रहेगा। किसी और की मेहनत पे आईएएस नहीं बना जाता भाई, खुद की मेहनत करनी पड़ेगी, खुद की टेबल निकालो, खुद ही एनालिसिस करो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का, तब वो आपका एनालिसिस होगा, नहीं तो आप तो किसी और का एनालिसिस फॉलो कर रहे हैं। जैसे फंडामेंटल राइट है, आप देखो ईयर वाइज ईयर कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं फंडामेंटल राइट से, आपको दिखेगा कि यूनियन एंड स्टेट वाले टॉपिक से हर साल मल्टीपल क्वेश्चन आ रहे हैं। कुछ टॉपिक ऐसे हैं जहां से हर साल एक क्वेश्चन की प्रोबेबिलिटी बनती है, कुछ टॉपिक ऐसे हैं हर दो साल में एक क्वेश्चन, कुछ टॉपिक ऐसे होंगे पांच साल में एक क्वेश्चन, कुछ टॉपिक ऐसे होंगे दस साल में एक क्वेश्चन। तो आपने अपनी एनर्जी उसके हिसाब से डालनी है, क्योंकि हमारे पास लिमिटेड टाइम है, हमारे पास पांच साल नहीं है। तो जिस टॉपिक से हर साल मल्टीपल क्वेश्चन आते हैं तो मल्टीपल रिवीजन, जिस टॉपिक से हर साल एक क्वेश्चन आ रहा है उसकी दो रिवीजन या तीन रिवीजन तो चाहिए होगी। जैसे अब आप इकोनॉमिक्स देखेंगे, इकोनॉमिक्स का अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस करेंगे, मनी एंड बैंकिंग एक ऐसा चैप्टर है, हर साल मल्टीपल क्वेश्चंस आते हैं। अगर आप ज्योग्राफी देखेंगे, ज्योग्राफी में आपको पता चलेगा ज्योग्राफी मैपिंग से ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, नियरली साठ परसेंट क्वेश्चन। उसमें भी इंडियन ज्योग्राफी से क्वेश्चन आते हैं, उसमें भी आप देखेंगे रिवर सिस्टम से हर साल मिनिमम एक क्वेश्चन आ रहा है। अगर आप मुझसे पूछेंगे कि आपके पास ऑप्शन है कि आपको इंडिया की रिवर पढ़नी है या वर्ल्ड की, मतलब आपके पास टाइम लिमिटेड है कि आप या तो इंडिया की रिवर पढ़ सकते हो या वर्ल्ड की रिवर पढ़ सकते हो। मैं आपको कहूंगा कि आपको इंडिया की रिवर पढ़नी है, क्योंकि वर्ल्ड की रिवर की कोई गारंटी नहीं ना कि वो यूएस, पूरे वर्ल्ड से एक क्वेश्चन आना है, उसमें रिवर भी आ गई, लेक भी आ गई, आपका फिजिकल फीचर्स भी आ गए और फीचर्स भी आ गए।
तो इंडियन रिवर सिस्टम से मिनिमम एक क्वेश्चन आता ही आता है। तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको आइडिया देंगे कि किस किस टॉपिक की आपको मल्टीपल रिवीजन करनी है, किस टॉपिक की आपको दो रिवीजन करनी है और किस टॉपिक की सिर्फ एक रीडिंग करनी है। अभी मैं बात करूंगा फोर्थ पॉइंट की। आपने सुना होगा ओटीपी। ओटीपी का क्या फुल फॉर्म है? One time password. UPSC में एक टर्म है, ध्यान से सुनना, ओटीक्यू, वन टाइम क्वेश्चन। एक बार आया दोबारा नहीं आएगा। एक साल ब्लैक कोबरा पे क्वेश्चन पूछ लिया, बड़ा इंटरेस्टिंग है, स्टूडेंट आपस में डिस्कस कर रहे हैं, आप अपने फ्रेंड से पूछे जा रहे हो, भाई वो ब्लैक कोबरा हो गया, दोबारा से नहीं पूछा जाएगा क्योंकि वो ओटीक्यू है, वन टाइम क्वेश्चन। क्योंकि हम बार बार, मतलब काफी इंटरेस्टिंग होते हैं, क्यूरियोसिटी होती है इस क्वेश्चंस के लिए, बार बार हम अपने फ्रेंड सर्कल में इस क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। तो क्या होता है, हम इन्हीं क्वेश्चन को प्रिपेयर करने की डायरेक्शन में निकल जाते हैं। बट भाई ये तो ओटीक्यू है ना, इसमें अगर ज्यादा एनर्जी लगाओगे, इनपुट आउटपुट रेशियो क्या होगा, एनर्जी ज्यादा लगा दी, आउटपुट आने का नहीं, क्योंकि ये ओटीक्यू है, क्वेश्चंस नहीं आएंगे इस तरह के दोबारा से। तो आपने ओटीक्यू को एक बार पढ़ के या उस तरह के कंसेप्ट को एक बार पढ़ना है, उनको मल्टीपल रीडिंग, मल्टीपल रिवीजन नहीं देनी है। आपने देखना है कि किन टॉपिक से ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि क्या है कि ये तो मतलब ऐसा है कि किसी की किस्मत अच्छी है तो तुक्का लग गया, या आपने कहीं पढ़ लिया, आप रेलवे में ट्रैवलिंग कर रहे थे, मैगजीन में कुछ चीज़ क्लिक कर गई और वो सेम क्वेश्चन UPSC ने पूछ ली, तो वो आपकी किस्मत वाला है। बट मेजर एरिया तो आपका जो मेन स्टैटिक पार्ट है और जिस तरह के क्वेश्चन हर साल रिपीट होते हैं, वहां अगर आप पीछे हो गए तो आप पीछे। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। एक स्ट्रेटेजी है फाइव आर, ध्यान से समझना, read, revise, retain, write and repeat. ठीक है, read, revise, retain, write and repeat. आपने चीजें पढ़नी है। कुछ स्टूडेंट है वो सिर्फ रीड करते रह जाते हैं, नहीं, आपने पढ़नी है, आपने रिवाइज करनी है, आपने रिटेन करने की कोशिश करनी है। कोशिश क्या करना ही है आपने रिटेन। इसी वीडियो में आपको रिटेन करने की कुछ टेक्निक बताऊंगा, फिर आपने टेस्ट देने हैं, जितने ज्यादा आप एमसीक्यूज लगा सको, क्योंकि आपको ये एमसीक्यूज रिटेन करने में हेल्प करेंगे और यही प्रोसेस आपने रिपीट करना है। जितना ज्यादा आप ये प्रोसेस फॉलो करेंगे उतना आप अपने सिलेक्शन के नजदीक जाएंगे। फाइव आर काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, prelims में चाहिए क्या? एमसीक्यूज। जीएस में सौ क्वेश्चन आ रहे हैं, सीसेट में अस्सी क्वेश्चन आ रहे हैं, आंसर ऑप्शन सामने है, बट आंसर ऑप्शन पे टोटली डिपेंडेंट नहीं रह सकते, क्योंकि एग्जामिनर भी स्मार्ट है, वो आंसर ऑप्शन को ऐसे फ्रेम कर रहा है ताकि आपको एग्जैक्ट चीजें पता हो। तो आप एक रूल फॉलो कर लो, prelims में जाने से पहले आपने सिक्स थाउजेंड एमसीक्यूज प्रैक्टिस करने ही करने हैं जीएस में। आपको एक पॉइंट बताता हूँ, काफी स्टूडेंट होते हैं पहले साल में अटेम्प्ट देंगे, सिर्फ पढ़ते रहेंगे, prelims में नहीं होता है क्योंकि वो पढ़ते रहेंगे। फिर हम लाइक मेंटोर या टीचर सजेस्ट करते हैं, भाई तूने एमसीक्यूज नहीं लगाए, एमसीक्यूज लगाओ। फिर वो क्या करते हैं, दूसरे साल में सिर्फ एमसीक्यूज लगाते हैं। बताता हूँ, वहाँ पे भी कई बार फेल हो जाते हैं, प्रॉब्लम बताता हूँ। हमारे यहाँ कहावत है, बावला या तो खुजलाए नहीं, खुजलाए तो खून निकाल ले। तो मैंने ये देखा है कि स्टूडेंट पहले साल में एमसीक्यूज ही नहीं करेंगे, दूसरे साल में सिर्फ एमसीक्यूज करने के लिए ही कर रहे हैं। इसकी एक प्रॉपर टेक्निक है, समझ लो। आपने करना क्या है, अगर आप डेली 50 एमसीक्यूज मैनेज कर पा रहे हो तो आप 50 ही लगाओ, बट उसको लगा के छोड़ना नहीं है। आपने चेक करना है, एक टेबल बनानी है, कितने करेक्ट है, कितने रॉन्ग है, कितनी केयरलेसनेस हुई और क्या-क्या गलती हुई। फिर एक रूल फॉलो कर लो, एक नोटबुक या एक रजिस्टर मेंटेन करना, जहां जहां आप गलती कर रहे हो, जहां जहां आपको कंसेप्ट नहीं पता, वो आप अपने रजिस्टर में लिखते जाएं और वही चीज आप रिवाइज करते जाएं। एक महीने में आपका आधा या पूरा रजिस्टर भर जाएगा। ये इंपॉर्टेंट नहीं कि आपने 50 क्वेश्चन लगाए आपके जीरो करेक्ट है, तो आपके पास स्कोप है ना 50 नहीं 50 क्वेश्चन को सीखने का। और जब आप टेस्ट सीरीज में गलती करते हो और सेम क्वेश्चन अगर UPSC में आ जाए वो तो ठीक होगा क्योंकि ऑलरेडी गलती कर चुके हो। बट सबसे बड़ी गलती क्या है कि आपने पहला टेस्ट लगाया उसमें क्वेश्चन गलत, फिर आपने एक वीक बाद टेस्ट लगाया उसमें सेम तरह का क्वेश्चन गलत कर रहे हो, फंडामेंटल राइट पे गलती कर दी, और फिर एक वीक बाद टेस्ट लगाया वही गलत कर रहे हो क्योंकि आपने रिवाइज नहीं किया। तो आपने एमसीक्यूज लगाने हैं, एक टेक्निक फॉलो करनी है। एमसीक्यूज के बाद आपने अपने वीक एरिया जहां आप गलती कर रहे हैं वो आपने रजिस्टर में नोट डाउन करनी है और हर 15 दिन महीने में वो रजिस्टर रिवाइज भी करना है। गलती करना पाप नहीं है, गलती रिपीट करना महापाप है। आपने पहले टेस्ट में गलती कर दी, ठीक है भाई, इंसान गलतियों का पुतला है, बट ऐसा नहीं कि आप गलती बार बार रिपीट करते रहें, आपने गलतियों पे इंप्रूव करना है। आप देखेंगे अप्रैल तक आते आते आपके कंसेप्ट इतने स्ट्रॉन्ग हो चुके होंगे कि आप जीएस में 90 प्लस मार्क्स इजीली स्कोर कर पाएंगे। अभी नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, मेमोराइजेशन टेक्निक, क्योंकि prelims में रटना इंपॉर्टेंट है। काफी स्टूडेंट कहते हैं सर मैं कंसेप्ट में तो अच्छा हूँ बट रटा नहीं जा रहा। भाई UPSC आपके लिए नहीं है। कुछ स्टूडेंट कहते हैं मैं रटने में अच्छा हूँ बट कंसेप्ट नहीं समझ आते। भाई आपके लिए भी UPSC नहीं है, आपको UPSC के लिए दोनों में अच्छा होना होगा। आपको फैक्ट भी याद करने हैं, आपको कंसेप्ट भी समझना है। आपको बता दूंगा कैसे कर सकते हो। आपने रियलाइज नहीं की बट आपकी मेमोराइजेशन टेक्निक और मेमोराइजेशन पावर काफी अच्छी है। कुछ टेक्निक की बात करता हूँ। पहली होती है क्रैमिंग। आप क्रैमिंग को अच्छा या बुरा में मत तोलो। कुछ स्टूडेंट क्या होते हैं वो 100% सिलेबस को क्रैम करने की कोशिश करते हैं। मुझे लगता है ये भी गलत है क्योंकि UPSC सिलेबस काफी बड़ा है। आप ग्रेजुएशन का अगर एग्जाम देंगे मे भी काम कर जाए, वहां पे भी नहीं करेगा वैसे तो, बट UPSC सिलेबस के लिए सिर्फ क्रैमिंग काम नहीं करेगी। तो आपने क्या करना है, और क्रैमिंग क्या होती है ना, 15 दिन 20 दिन महीना काम करती है, डिपेंड आपकी मेमोरी पे कि आपने वो मेमोरी कैप्सूल लिया है वो कितना दिन काम कर रहे हैं आपके। तो आपने क्या करना है, आपने एक छोटा सा सिलेबस का पार्ट जो बिल्कुल क्रैम करने वाला है, बिल्कुल फैक्चुअल है, उसको लास्ट डेज के लिए रख सकते हो ताकि आप मई मंथ में उसको क्रैम करें, एग्जाम दे, काम बन जाए।
तो क्रैमिंग को यूज करना है बट लिमिटेड सिलेबस के लिए। उसके अलावा कुछ टेक्निक है विजुअलाइजेशन। आपने देखा होगा कि आपने कोई लोकेशन देखी है, आप भूलते नहीं, उससे कोई क्वेश्चन आया आप हैंडल कर पाएंगे। तो या तो आपने वो चीज़ें देखी है, बट जीएस में इतना बड़ा सिलेबस है, हर चीज़ कहाँ देख पाएंगे, वर्ल्ड टूर कहाँ हो पाएगा। इस मामले में तो मैं सोचता हूँ कि UPSC थोड़ा रिवर्स भी है। भैया वो क्या चाहती है आपसे कि पहले आपको सब लोकेशन का बताओ, फिर आप सिलेक्ट हो, फिर आपको भारत दर्शन करा रहे हैं। उल्टा होना चाहिए ना, पहले आपको भारत दर्शन कराएं, फिर आपको बैठाएं, फिर उन लोकेशन पे आपसे क्वेश्चन पूछे, सबके ठीक होंगे। बट एनीवेज, तो आपको करना क्या है, या तो आप किसी प्लेस पे गए हुए हैं आपको पता है, नहीं तो विजुलाइज करें, आप चीज़ों को विजुलाइज करें, आप माइंड में एक इमेज, मेंटल मैप उसका जरूर बनाएं। फिर तीसरी चीज़ आती है, आप अपनी सराउंडिंग से रिलेट करें। आपके रिलेटिव्स हैं, आपकी सराउंडिंग है, उससे चीज़ों को रिलेट करें। जैसे हिस्ट्री में आप गवर्नर जनरल पढ़ते हैं, कर्जन के बारे में सुना है, बड़ा खूंखार था, तो हमने देखा नहीं ना कर्जन। आपको कोई रिलेटिव है, जब भी आप घर जाते हो हर बार बोल देता है क्यों पैसे वेस्ट कर रहा है, वही तो कर्जन है भाई। तो कर्जन की जगह उसका चेहरा रख के देखो तो आपको लगेगा हाँ कर्जन ने ये हरकत की है, ठीक होगी पक्का। तो एग्जाम में भी रिकॉल होगा क्योंकि आपने कर्जन का फेस उससे रिप्लेस कर दिया, तो आप कनेक्ट कर पाएंगे चीज़ों को। तो ये आप करो। काफ़ी स्टूडेंट इतने इनोवेटिव होते हैं, इतनी क्रिएटिविटी है, स्क्रिप्ट लिख देते हैं, गाने लिख देते हैं। क्यों नहीं आप अपनी UPSC प्रिपरेशन में इसको यूज़ कर रहे हो? आपको कोई चीज़ सीक्वेंस में याद करनी है, आप स्टोरी लिखो, स्क्रिप्ट लिखो, ताकि आपको चीज़ें सीक्वेंस में याद रहे। नेक्स्ट एक टेक्निक है निमोनिक, मतलब कोडिंग बनानी है। काफ़ी बेहतरीन है क्योंकि कोई चीज़ें आप बार बार रट रहे हो, भूल रहे हो, आप उसके निमोनिक बनाओ। जैसे मैं ज्योग्राफी मैपिंग क्लासेस में काफ़ी बार निमोनिक यूज़ करता हूँ, तो आपने निमोनिक बनाने हैं। दो तरह के निमोनिक होते हैं, अच्छे बुरे। अच्छे निमोनिक ज़्यादा दिन नहीं चलते, बुरे ज़्यादा चलते हैं। मेरा एक फ्रेंड था डॉक्टर, वो काफ़ी यूज़ करता था। बट जब आप इस तरह के निमोनिक बनाओ, अपनी नोटबुक किसी को मत देना। बट एक चीज़ बता दूँ, कुछ स्टूडेंट निमोनिक बनाने लगते हैं, इतने सारे निमोनिक बना देते हैं, बाद में उनको निमोनिक के लिए निमोनिक चाहिए होता है। तो थोड़ी सी एक आर्ट है निमोनिक बनाने की। पहला निमोनिक बनाने में मे बी दो घंटा लग जाए, टाइम लो, सीखो। एक चीज़ करना, जब आप निमोनिक बना रहे हो ना, जिस चीज़ के लिए बना रहे हो उसको उसमें इंक्लूड करने की कोशिश करो ताकि आप भूलो ना। फिर सबसे इंपॉर्टेंट है आपकी मेमोरी के लिए, आपका माइंड है कहाँ, आपकी बॉडी में ही तो है। हम क्या करते हैं, काफ़ी स्टूडेंट सोचते हैं कि आधा घंटा वर्कआउट करना वेस्टेज टाइम का, मतलब टाइम वेस्ट हो रहा है इस पर। आपको फैक्ट बताता हूँ, आप दस घंटा पढ़ रहे हो, ठीक है, अब अगले दिन से आप क्या करो, नाइन एंड हाफ आवर पढ़ो, आधा घंटा फिजिकल वर्कआउट करो। आपके वो जो नाइन एंड हाफ आवर में प्रोडक्टिविटी आएगी, एफिशिएंसी होगी, वो बेटर होगी। आपको माइंड को रिफ्रेश करना है भाई, आप कंप्यूटर को भी तो रिफ्रेश करते हैं बार बार, माइंड को क्यों नहीं कर रहे? इसमें कचरे के ऊपर कचरा, कचरे के ऊपर कचरा डाले जा रहे हो। इसको भी तो भाई पार्क में घूमना है, आप घूमो खुली हवा में, आप पेड़ पौधों को देखोगे तो आपका माइंड रिफ्रेश होगा। तो आपको माइंड को रिफ्रेश जरूर करना है। ये आधा घंटा वेस्ट नहीं है, आपने अपने माइंड को फिजिकली आधा घंटा देना है। फिजिकली कैसे? वर्कआउट पे।
आप योगा कर सकते हो, आप मेडिटेशन कर सकते हो, या आप कोई भी फिजिकल वर्कआउट कर सकते हो आधा घंटे के लिए। तो इन सब टेक्निक से आपकी मेमोराइजेशन पावर बढ़ेगी, जो कि prelims के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। अभी एक नेक्स्ट पॉइंट पे आता हूं। काफी स्टूडेंट को डायलेमा रहता है कि हम मेंस की प्रिपरेशन कितनी लेट तक कंटिन्यू कर सकते हैं, कब हमें 100% prelims को देना चाहिए। मैं आपको बताता हूँ, काफ़ी बार टॉपर्स बोलते हैं और वो सही भी है कि आप जनवरी लास्ट या फरवरी पूरा आप अपना मेंस पढ़ें, मार्च से आप अपना prelims स्टार्ट करें। बट मैं कहूँगा कि हर किसी की कैपेबिलिटी अलग है। आपको एक रूल समझाता हूँ। prelims में आपके दो पेपर हैं, एक जीएस एक सी सेट। अगर आप दोनों पेपर में कंफर्टेबल हैं, आप फैब तक अपना मेंस कंटिन्यू कर सकते हैं। मार्च अप्रैल मई, ठीक है, 75 डेज आप अपना prelims रिवाइज करें, आप अपना prelims देते हैं। अगर आप दोनों पेपर prelims वाले में कंफर्टेबल है, सिर्फ आपको रिवीजन चाहिए अपने जीएस की, प्रैक्टिस चाहिए सी सेट की, तो 75 to 80 days are sufficient. But अगर आप इन दोनों पेपर में से जीएस prelims सी सेट किसी भी एक ही पेपर में कंफर्टेबल है, मान लो आपका जीएस अच्छा है बट सी सेट में गड़बड़ है, मान लो आपका सी सेट अच्छा है जीएस में गड़बड़ है, तो आप अभी से अपनी prelims की प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। अगर दोनों में गोल है, मतलब आपका जीएस भी प्रिपेयर नहीं है, सी सेट का भी प्रिपेयर नहीं है, मेरा रिकमेंडेशन होगा, बाकी आपकी मर्जी है, आप मेंस छोड़ दें अभी, अभी आप 100% prelims पे फोकस करें, क्योंकि अगर prelims ही नहीं निकलेगा तो मेंस के आंसर लिखोगे कहाँ, कोचिंग में कि UPSC में? भाई हमें लिखना तो UPSC में ही है ना, आपको कहाँ पहली रैंक चाहिए, कोचिंग में कि UPSC में? UPSC में ही ना। तो आप हर किसी को ब्लाइंडली, मतलब आपका फ्रेंड क्या है फरवरी तक मेंस पढ़े जा रहा है, तो आप क्या चाह रहे हो कि आप फर्स्ट मार्च से prelims की प्रिपरेशन स्टार्ट करें। भाई वो कंफर्टेबल है, वो जीएस और सी सेट दोनों में कंफर्टेबल है, बट आप दोनों में ही कंफर्टेबल नहीं हो। अगर आप दोनों में ही कंफर्टेबल नहीं हो तो आप अभी अपनी मेंस की प्रिपरेशन छोड़ दो एक पॉइंट पे लाके, ताकि prelims के तुरंत बाद आप अपनी मेंस की प्रिपरेशन दोबारा से उठा पाए। अभी prelims पे फोकस कर लो, क्योंकि आपको जीएस और सी सेट दोनों पे काम करना। लास्ट में इतना ही कहूँगा, UPSC इजी टास्क तो नहीं है, high risk high profit game है, क्योंकि ये आपको वो पावर देने वाली है जो एक मिडिल क्लास को ईजिली नहीं मिल सकती। तो UPSC के लिए आपकी दीवानगी तो जरूरी है। तो दो लाइनें बोलूंगा, ये कोई भी हो सकता है, लड़का या लड़की UPSC के लिए अपनी लाइन बोल रहा है। मैं हिंदुस्तान का नागरिक, तुम कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी प्रिय। मैं हिंदुस्तान का नागरिक, तुम कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी प्रिय, मुझे पूछता ना कोई, तुम्हारे पीछे 10 लाख लोग प्रिय। मुझे पूछता ना कोई, तुम्हारे पीछे 10 लाख लोग प्रिय। एक दिन अपना सीना चीर, एक दिन अपना सीना चीर, सारे जग को दिखा दूंगा, यहाँ पर सिर्फ तेरा नाम प्रिय, यहाँ पर सिर्फ तेरा नाम प्रिय।
हेलो एस्पिरेंट्स, हम में से बहुतों का सपना है आईएएस ऑफिसर बनना, लेकिन ये जर्नी बहुत महंगी है और इसीलिए बहुत एस्पिरेंट्स ने जोश से रिक्वेस्ट किया कि क्या josh talks एस्पिरेंट्स को हेल्प कर सकते हैं फाइनेंशियली उनकी इस जर्नी में। तो इसलिए josh talks ने कांटेक्ट किया इंग्लिश मीडियम के लिए के एस जी I S के खान सर को। हमने शायद इनका नाम तो सुना ही होगा। खान सर और के एस जी I S की तो इंट्रोडक्शन ही देने की ज़रूरत नहीं है। देश के सबसे जाने माने और रिस्पेक्टेड इंस्टीट्यूट्स में से है के एस जी। सृष्टि जयंत देशमुख सर की ही स्टूडेंट रही हैं, जिन्होंने 2018 में ऑल इंडिया रैंक 5 हासिल की थी। josh talks ने के एस जी I S के खान सर से बात की और उन्हें रिक्वेस्ट किया कि क्या वो जोश की फैमिली के लिए एक बहुत ही बड़ी स्कॉलरशिप दे सकते हैं। आज मुझे बहुत ही खुशी है हम सबके साथ ये शेयर करने की कि वो मान गए हैं। वो जोश की फैमिली के लिए अपने फाउंडेशन कोर्स पे स्कॉलरशिप प्रोवाइड करेंगे, यानी कि वो क्वालिटी की एजुकेशन जिसकी फीस लाखों में जाती थी अब हम अफोर्ड कर पाएंगे। ये हेल्प वैल्यूएबल है सबसे ज़्यादा उन नए एस्पिरेंट्स के लिए जिन्हें फाउंडेशन कोर्स करना तो है लेकिन लाखों की फीस हम अफोर्ड नहीं कर सकते। के एस जी I S का फाउंडेशन कोर्स जो 1,20,000 का है वो जोश फैमिली को अब 50,000 टू 70,000 में मिल सकता है। josh talks ये जानता है कि अभी भी ये फीस 50,000 और 70,000 हम में से बहुत युवाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा है और इसलिए josh talks हमें और हेल्प करने के लिए दो चीज़ें कर रहा है। पहली कि ये फीस हम मंथली 4,000 से 5,000 के इंस्टॉलमेंट्स में दे पाएँ और दूसरी कि अगर हम करंट इंस्टीट्यूट्स की फ़ीस अफोर्ड नहीं कर सकते या मंथली 4 से 5,000 की इंस्टॉलमेंट्स देना अफोर्ड नहीं कर सकते तो हम जोश के साथ शेयर कर सकते हैं कि कौन से इंस्टीट्यूट्स हैं जो बहुत ही अच्छी क्वालिटी की एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं बट कम प्राइजेस में। जोश इन इंस्टीट्यूट्स को अगले कुछ महीनों में कांटेक्ट करेगा और कोशिश करेगा कि ये इंस्टीट्यूट्स भी मान जाएं जोश की फैमिली को एक बहुत बड़ी स्कॉलरशिप देने के लिए। तब तक जोश फैमिली मेंबर्स की ये स्कॉलरशिप पाने के लिए हम नीचे दिए गए गूगल फॉर्म को फिल कर सकते हैं। जब आपको कॉल आए तो प्लीज़ ये मेंशन करना मत भूलना कि आप जोश फैमिली के पार्ट हैं ताकि आपको ये स्कॉलरशिप मिल पाए। josh talks को बहुत गर्व है कि अब एस्पिरेंट्स को जोश सिर्फ कहानियों से नहीं बल्कि असलियत में फाइनेंशियली सपोर्ट कर पा रहा है। josh talks का सपना कभी भी सिर्फ टॉक्स बनाना नहीं था। जोश का मानना है कि हम सब में एक काबिलियत है अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़ा हासिल करने की, मगर ज़िंदगी की कुछ परिस्थितियां हमें अपने अंदर के टैलेंट को बाहर नहीं निकलने देती। लेकिन अब कम से कम हमारी फाइनेंशियल स्थिति हमें अपने आईएएस बनने के सपने से रोक नहीं सकती। josh talks एक बड़े भाई या बहन की तरह हर वक्त हम सबको ज़िंदगी में आगे लेके जाने के प्रयास में लगा रहेगा। आप बस जाके अपना 100% दीजिए, एक भी दिन ज़ाया ना होने दें, बाकी जोश संभाल लेगा। जय हिंद।